हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका अब मेरे चैनल में। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं <clears throat> एक बहुत ही अच्छे क्वेश्चन जो कि मैंने ie irodav से लिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन को आपको सबसे पहले पढ़ना है एंड then इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करते हुए आप उस उसके बाद इस पूरे वीडियो को देखना है। तो I hope कि आपने मेरा प्रीवियस जो लेक्चर है जो मैंने पढ़ाया हुआ है तो आप वहाँ जाके उसको देख सकते हैं, और मेरा एक कोई दूसरा जो भी आपको जो भी सजेशन लगे तो आप मुझसे वहाँ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके, चलिए देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि at a moment t is equal to zero particle of mass m start moving due to a force. ठीक है, कोई भी पार्टिकल है जो कि मास है m का, उस पर कोई फोर्स लगा है at t is equal to time zero पे, और फोर्स का जो है वो कॉस के फंक्शन में है। क्या है फोर्स का एक्सप्रेशन, क्या है देख सकते हैं आप, F बराबर F naught cos omega t का फंक्शन गिवन है, वो इस तरीके से उस पर फोर्स लगता है। तो बोल रहा है क्वेश्चन को आप लैंग्वेज को ध्यान से, how long, okay how long, आप इस देखिए, will it be moving until it stop for the first time. पहली बार ये रुकने से पहले, यानी जब फोर्स लग रहा होगा, क्योंकि फोर्स तो कॉस के फंक्शन से चेंज हो रहा है, तो पहला बार ये मोशन किया होगा और उसके बाद फिर से ये जाकर रेस्ट में हुआ होगा, तो उस दौरान उसको कितना समय लगा है ये पहला निकाला गया है। ठीक है, पहला पार्ट पूछा गया है। दूसरा पार्ट जो आपसे पूछा जा रहा है, what distance will it traverse during that time, इस बीच में वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, यानी इस टाइम में जिसमें वो पहली बार रुका होगा। And the third part is what is the maximum velocity of the particle over the distance, कि पार्टिकल मैक्सिमम कितना वेलोसिटी अटेन कर चुका है, कर सकता है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को हम लोग समझेंगे। I hope कि आपने वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व कर रहे होंगे। चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहला सिंपल है, इस प्रॉब्लम को आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके भी कर सकते हैं, जिनको, लेकिन वो जिनको समझना है वो वीडियो पे पूरा बने रहेंगे। <clears throat> क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपके पास F बराबर F naught cos omega t है। लाइक प्रीवियस क्वेश्चन, एक ऐसा क्वेश्चन 1.98 भी इसी तरीके का एक प्रॉब्लम है, बट उसमें थोड़ा डिफरेंट चीज़ पूछा गया है। अगर आपने नहीं देखा तो आप जाकर उसको देख लीजिए। तो F बराबर F naught cos omega t, तो यहाँ से एम ए बराबर F naught cos omega t, और यहाँ से जब ए निकालने जाएंगे तो ए बराबर F naught by m into cos omega t हो जाने वाला है। ओके, ये होने वाला है, किसकी वैल्यू होने वाली है, F की, ए की वैल्यू आ जाएगी। और ए जो है आपका होता है d v by d t, okay, और यहाँ F naught by m cos omega t. Then आपको यहाँ से हम पहले v निकालेंगे, जो आपको पता है यहाँ से कैसे निकालना है, v d t को हमने उधर भेज दिया तो F naught by m cos omega t, और डी वी का अगर इंटीग्रेशन करते हैं तो हमें v मिल जाएगा, और जैसे F naught by m cos omega t d t, और कॉस का जो होता है, कॉस का क्या इंटीग्रेशन जो होता है वो sine omega t by omega plus some integration constant c. Okay, यह सी क्या है, मैं बार बता रहा हूँ, सी क्या है, एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट है। नाउ आपको जो बाउंड्री कंडीशन गिवन है कि at t is equal to zero पे वेलोसिटी भी जीरो है क्योंकि ऑब्जेक्ट रेस्ट पे बोला गया है, तो that wise कि अगर हम यहाँ पर टी को जीरो पुट करते हैं तो ये पूरा फंक्शन जीरो हो जाने वाला है, वी भी जीरो होने वाला है, तो दैट्स वाई आपका सी भी जीरो आएगा। ओके, क्या होने वाला है मैं फिर से बता रहा हूँ कि अगर आपने टी को यहाँ जीरो पुट किया तो sine t, sine zero zero होने वाला है, इधर वेलोसिटी भी जीरो है, दैट मीन है कि सी भी आपका जीरो आ जाएगा, यानी v is equal to आपका बचेगा F naught by M omega sine omega t. ठीक है, ये आपकी वेलोसिटी आ गई है। देन आपको पूछा गया है कि पार्टिकल कब फर्स्ट टाइम अपने जो है उसकी वेलोसिटी जीरो होगी। देखिए फर्स्ट टाइम अगर वेलोसिटी जीरो है तो हम इसको सिंपल सा करेंगे कि एक बार तो यानी वेलोसिटी को जीरो करना है, तो वेलोसिटी जीरो कब होगा, आप देख सकते हैं कि ये जो पैरामीटर है F naught by M omega वो तो ऑलरेडी कांस्टेंट है, जो भी फंक्शन है साइन के फंक्शन के अनुसार चेंज हो रहा है, यानी हम कह सकते हैं कि जो साइन ओमेगा टी है वही डिटरमाइनिंग फैक्टर है, यानी साइन ओमेगा टी को हमने जीरो किया। अब आपको पता है कि जब ओमेगा टी साइन का कोई भी फंक्शन जीरो कब होता है, जब वो एन पाई के मल्टीपल में होता है प्लस माइनस। तो चूंकि यहाँ पर हमें टी एन की वैल्यू आप जीरो पुट कीजिएगा तो ये जीरो हो जाने वाला है, तो एक टाइम ऑलरेडी तो ऑलरेडी वो रेस्ट पे था ही जब t is equal to zero according to the boundary condition. लेकिन यहाँ पे दूसरी बार निकालना है तो हम यहाँ पर एन का वैल्यू फर्स्ट वन बाय वन निकालते हैं। अगर आपसे दूसरी बार पूछा जाता तो एन की वैल्यू आप टू निकालते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वन पुट किया है तो पॉजिटिव वैल्यू पे ही हम लोग ट्रीट कर रहे हैं क्योंकि time never be negative. Okay, so t is equal to pi by omega, तो यहाँ से आपका क्या आ गया t is equal to pi by, यानी ये वो टाइम है जिस टाइम में पार्टिकल पहली बार, ठीक है, उस फोर्स यानी एफ बराबर F naught cos omega t के अगर अंडर में आता है तो वो पार्टिकल पहली बार रेस्ट पे आएगा। ठीक है, जब अपने टाइम स्टार्ट करने के बाद दूसरी बार आपको टू, टू के मल्टीपल या टू पाई बाई ओमेगा हो जाएगा। ठीक है, अब सेकंड पार्ट जो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था, इस बीच में पार्टिकल ने कितना डिस्प्लेस किया है, तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा लॉजिक लगाना है, v बराबर F naught by M omega sine omega t है। इसमें भी आप D S by D T बराबर F naught by M omega sine omega t है। D S by D T को आप यहाँ से डी टी को आपने उधर भेज दिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जब यहाँ से फिर से अगर हम इंटीग्रेशन करेंगे, डी एस का इंटीग्रेशन किया तो एस मिल गया, F naught by omega sine का integration minus cos omega plus C हो गया। ओके, अब यहाँ से एक काम करना है, फिर से हमने बाउंड्री कंडीशन को देखा कि जब टाइम जीरो है तो वेलोसिटी भी जीरो है, तो जब टाइम जीरो है तो वेलोसिटी भी जीरो, दैट में पार्टिकल की हम लोग ये स्टार्टिंग में कि मान के चलते कि पार्टिकल कोई ऑलरेडी डिस्प्लेस नहीं है, पार्टिकल की जो डिस्प्लेसमेंट है, जो पार्टिकल अपने ओरिजिनल पोजीशन पे था वो पार्टिकल जीरो डिस्प्लेस किया, तो यहाँ से आपका डिस्प्लेसमेंट यानी ये जीरो हो गया है। तो दैट मीन्स अगर हम यहाँ जीरो पुट करेंगे तो ये टर्म केवल वन होगा, यानी आपका बच जाएगा F naught by M omega cos omega t में इसमें पुट कर रहे हैं, ठीक है, इसमें हमने इस चीज़ को पुट किया। एक मिनट जस्ट मैं इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये अगर पुट कर सकते हैं तो वहाँ से आप सी की वैल्यू को देख क्या देखेंगे, वो F naught by M omega square, यानी सी की वैल्यू जो कांस्टेंट हमने यहाँ पुट किया था देख सकते हैं ये सी कैसे निकला है, इस वाले बाउंड्री कंडीशन को हम लगाएंगे तो सी निकला है, ठीक है। अब जब सी ये कांस्टेंट निकल गया तो पूरा एंटायर एक्सप्रेशन क्या हो गया है, ये हो गया है। लेकिन आपको पूछा था कि जो फर्स्ट टाइम ऑब्जेक्ट जब रेस्ट पे वेलोसिटी उसकी जीरो हो रही तो उस बीच में कितना डिस्प्लेस हुआ, तो हमने टी इज इक्वल टू अभी लाया, कितना लाया है, पाई बाई ओमेगा लेके आए हैं। तो इस ओमेगा को हम लोग यहाँ पर पुट करते हैं, तो जैसे इसमें ओमेगा पुट करेंगे देख सकते हैं कॉस ओमेगा टी में अगर हम लोग यहाँ पुट करते हैं तो ये हो जाएगा कॉस पाई, या कॉस पाई कितना होता है माइनस वन होता है, और यहाँ से माइनस और माइनस ये पॉजिटिव, यानी F naught by M omega square, और यहाँ भी F naught by M omega square, यानी टोटल जो डिस्प्लेसमेंट आएगा वो एस बराबर two F naught by M omega square. Okay, ये आपका पार्टिकल का क्या निकल गया, डिस्प्लेसमेंट निकल गया जब वो पहली बार फिर से लौट के वो रेस्ट पे आ रहा होगा, ठीक है। दूसरी बात, और सॉरी ये तीसरी बात हो गई, दूसरी बात तुमने कर ली है। दूस-, पूछा गया है कि इसकी कितनी मैक्सिमम वेलोसिटी अटेन कर सकता है, तो देख सकते हैं आपको अभी वेलोसिटी का जो जनरल टर्म आया हुआ था, ठीक है, इसको थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ। वेलोसिटी का जो जनरल टर्म आया हुआ था वो v बराबर F naught by M omega sine omega t है। आपको मैक्सिमम पूछा है कि मैक्सिमम कितना, तो मैक्सिमम के लिए डिसाइडिंग फैक्टर कौन है, कौन फैक्टर है, वो साइन का फंक्शन मैक्सिमम प्लस वन होता है, तो ये मैक्सिमम प्लस वन है, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि F naught by M omega t. हालांकि आप इसको दूसरे मैक्सिमम और मिनिमा के कंसेप्ट से भी बना सकते थे, पर उतना सोचने वाली कोई बात नहीं। आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम वैल्यू जो हो सकता है या मिनिमम वैल्यू, क्योंकि एक वेलोसिटी साइन के फंक्शन को ओबे कर रहा है, तो मैक्सिमम इतना ही जो वेलोसिटी को ओबे करेगा, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। कोई अगर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो like share and comments. Okay, thank you.